हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तू माई चैनल फ्रेंड्स देखो आज हम यह वाला डिजाइन बनाना सिखेंगे जो की बहुत ही आसान है यह जो डिजाइन है यह केवल दो सलाई में बनता है यानि की टूरो का यह रिपीट पैटन है और डिजाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट पैपलाई कर सकते हो बहुत ही उभर के आने वाला यह डिजाइन है इस तरह से जो यह केवल बनती है यह जो है यह बहुत ही उभर के आने वाला डिजाइन है आप इस डिजाइन को मोटी उन पर बना सकते हो पतली उन पर भी बनाओगे तो पतली उन पर भी यह डिजाइन ख की बैक साइट उल्टी तरब से ऐसे दिखता है केवल दो सलाई का यानि कि टू रो का ये रिपीट पैटन है तो चलो फटा-फटसे से बनाना शुरू करते हैं तो ये देखिए इस पे मैंने डाले हैं 18 फंदे 7-7 फंदे मैंने इस पे दो बार डाले हैं 14 फंदे डिजाइन के हैं और चार फंदे मैंने एक्स्रा लिए हैं तो आपने भी इसी तरह से पन्दे लेने हैं 7-7-7-7 करके और लाश्ट में 4 फंदे एक्स्रा लेने हैं ठीक है तो ये डिजाइन जो है पहली सलाही हम उल्टी तरब से बनाएंगे डिजाइन स्टार्ट हमारा बैक साइड से होगा पहली सलाई उल्टी तरब से तो ध्यान से देखिएगा पहला फंदा उल्टा उतारे या बुने या आपकी मर्जी है क्योंकि यह ऐस्टिच है इसके बाद धागा पीछे कर देना है अब डिजाइन यहां से स्टा हो गया है ठीक है देखिए दो फंदे सीधे बनाएंगे एक और दो फिर धागा आगे कर देंगे यह जो फंदा है इसे उल्टा बुनेंगे लेकिन इसको हम इस तरह से दो बार सलाई पर धागा गुमा के बनाएंगे इसे ऐसे ठीक है इसके बाद तीन फंदे उल्टे जैसे हमने पहला फंदा उल्टा बनाया था डबल करके वैसे ही यहां से यह देखिए यह दबल फंदा बनाया था फिर तीन उल्टे बनाये थे फिर चौते फंदे को बनाना है अब देखिए यहां से लेके और यहां तक यह साथ फंदो का डिजाइन है इसी को ही हमने पूरी स करना है फिर से दिखिए दो फंदे सीधे दागा अपनी तरफ लेंगे एक फंदा उल्टा बनाएंगे डबल करके ठीक है इसके बाद तीन फंदे उल्टे बनाएंगे एक दो और तीन फिर चौते फंदे को भी उल्टा बनाएंगे लेकिन इसे भी डबल करके बनाएंगे ऐसे तो इसी तरह से हमने साथ साथ फंदों को पूरी तरह से रिपीट करते वे जाना है फर्स्ट रूम में तो ऐसा करते करते लाश्ट में दो फंदे सीधे आएंगे और एस्टिच उल्टा बुनेंगे तो इस तरह से हमारी पहली सलाई यहाँ पे ओवर हो जाएगी ठीक है दो फंदे जो उल्टे दिखाई दे रहे हैं उन्हें उल्टा ही बनाएंगे दो फंदे उल्टे धागा पीछे कर देना है आप देखिए जो यह डबल वाला फंदा है इसे हम यहां लाएंगे और पीछे वाला फंदा आगे लाएंगे तो इसके लिए हम इसे नीचे गिराएंगे पहले इस फंदे को यहां लाएंगे और डबल वाले फंदे को पीछे ले जाएंगे फिर दोनों को सलाई पर रखेंग और दोनों को सीधा बुनेंगे इस वाले फंदे को पीछे से बुनना है ऐसे धागा आगे करेंगे एक फंदा उल्टा बनाएंगे धागा पीछे करेंगे अब देखिए जो यह डबल वाला फंदा है यह वाला फंदा डबल वाला फंदा इसे आगे लाएंगे और इसे पीछे ले जाएंगे तो इसके लिए हम दोनों फंदों को सलाइसे नीचे उतारेंगे पीछे से पहले फंदे को लाएंगे पीछे और पीछे वाले ढ़ने जो यह लूस वाला फंदाई से आगे लाएंगे अब इसे इन दोनों करके दो फंदे उल्टे जो दिखाई दे रहे हैं इन्हें उल्टा बुनेंगे धागा पीछे करेंगे इस डबल वाले फंद को नीचे गिराएंगे पीछे वाला फंदा आगे लाएंगे आगे वाला फंदा पीछे ले जाएंगे इस तरह से अब इन दोनों फंदों को सीधा बनाना है इस तरह से फिर धागा अपनी तरफ करेंगे एक फंदा उल्टा बनाएंगे फिर धागा पीछे करेंगे फिर से देखिए दो फंदो को सलाई से निकालेंगे पहला फंदा पीछे ले जाएंगे पीछे वाला फंदा जो ये लूज वाला फंदाई से आगे लाएंग और एस्टिच सीधा बनाएं तो फ्रेंट्स जो यह दो सलाई मैंने आपको बना के बताईए ना इन्ही दो सलाई को आपने बार-बार रिपीट करना है देखिए एक बार मैं आपको फिर से बना के बताती हूं पहला फंदा एस्टिच है इसे स्लिप करेंगे धागा पीछे कर भण आइंगे दागा अपनी तरफ ले लेंगे यह उल्टा फंदा हे इसे डबल करके बनाएंगे इसके बाद तीन अल्टे बनाएंगे एक दो और तीन के फिर चॉत्य फंदें को भी उल्टा Yukेंगे लेकिन डबल करके बनाएंगे इस तरह से ठीक है फिर इसी को ही रिपीट करेंगे दो सीधे दागा अपनी तरफ करके एक फंदा उल्टा इस तरह से डबल करके बनाना है हमने फिर तीन फंदे उल्टे एक दो और तीन चौथे फंदे को भी डबल करके बनाएंगे उल्टा ऐसे ठीक है इस तरह से करते करते लाश्ट में दो फंदे सीधे आएंगे और एस्टिच उल्टा बनाएंगे तो यहाँ पर मैंने यह पहली सलाई फिर से बनाई है ठीक है अब देखिए दूसरी सलाई सीधी तरफ से पहला फंदा एस्टिच है इसे सीधा स्लिप करेंगे धागा अपनी तरफ लेंगे दो फंदे को पीछे ले जाएंगे अब इन दोनों फंदों को सीधा बनेंगे देखिए इस तरह से फिर धागा अपनी तरफ लेंगे एक फंदा उल्टा बनाएंगे धागा पीछे करेंगे अब देखिए इन दोनों फंदों को स्लाई से इस तरह से उतारेंगे आगे वाला फं इसे आगे लाएंगे अब इन दोनों फंदों को सीधा बनाएंगे इस तरह से ठीक है फिर से देखिए एच को छोड़की यहां से लेकि यहां तक यह साथ फंदों का डिजाइन इसी को ही रिपीट करेंगे दो फंदे उल्टे बनाएंगे धागा पीछे कर देंगे देखिए जो यह डबल वाला फंदा इसे नीचे गिराएंगे और जो पीछे यह वाला फंदा इसे आगे लाएंगे आगे वाले फंदे को पीछे ले जाएंगे इस तरह से अब इन दोनों फंदों को सीधा बनाना है इस वाले फंदे को हमने बैक लूप से बुनना है ऐसे ठीक है फिर दागा अपनी तरफ लेंगे दो फंदे उल्टे एक फंदा है यहाँ पर सौरी यह फंदा जो है न इस डिजाइन के बीच में एक फंदा उल्टा है दागा पीछे कर देंगे अब देखिया इन दो फंदो को सिधा बनाएंगे इस तब इसे बनाना है फिर दागा आगा आगे कर देना है दो फंदे उल्टे बनाएंगे और S-Stitch को सीधा बनाएंगे तो मैंने यहाँ पर दो बारा आपको यह डिजाइन बना के दिखा दिया है दो-दो सलाई का ही यह डिजाइन है फ्रेंट देखे कितना आसान डिजाइन है और बनने के बाद यह बहुत ही ब्यूटिफुल दिखाई देता है आप जरूर बनाएगा इसे और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको डिजाइन कैसा लगा पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें शियर करें अपने दोस्तों के साथ चैनल को भी सबस्क्राइब कर ले थैंकियो फर वाचिंग फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई